Dear students, today we will discuss about partnership deed, साझेदारी संलेख। जैसा कि आप जानते हैं, एक साझेदारी की स्थापना एक agreement के द्वारा होती है, ठहराव के द्वारा होती है। इस ठहराव में, इस agreement में साझेदारी से संबंधित सभी शर्तें, सभी Conditions लिखी रहती हैं। यह agreement लिखित भी हो सकता है, मौखिक भी हो सकता है, लेकिन व्यवहारिक दृष्टि से अगर ठहराव लिखित है तो वो बेटर रहता है, ताकि भविष्य में किसी प्रकार की कोई कंट्रोवर्सी ना हो, किसी प्रकार का कोई डिस्प्यूट ना हो, विवाद ना हो। In order to avoid future controversies, future disputes, it is better that the agreement must be in writing and this written agreement is called partnership deed. यह जो लिखित प्रपत्र होता है जिसमें साझेदारी से संबंधित शर्तों का उल्लेख किया जाता है, उसे ही हम Partnership deed, इनके साझेदारी संलेख के नाम से जानते हैं। Partnership deed को आर्टिकल्स ऑफ Partnership भी कहा जाता है। इनके साझेदारी के अंतर्नियम, साझेदारी के अंतर्नियम मतलब आंतरिक नियम। Partnership deed में बहुत सी Conditions, शर्तें लिखी रहती हैं। Accounting पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन सी शर्तें ऐसी हैं जिनका लिखा जाना आवश्यक होता है, उनके बारे में एक एक करके हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जो फर्स्ट पॉइंट है that is name and address of partnership firm, साझेदारी फर्म का नाम और पता। जब भी हम साझेदारी की स्थापना करते हैं तो साझेदारी को एक नाम देते हैं। तो जब नाम दिया जाता है साझेदारी का, तो ऐसी स्थिति में कुछ ऐसे शब्द हैं जो प्रतिबंधित हैं, तो उनका प्रयोग हमने यहाँ पर नहीं करना चाहिए। जैसे केंद्र सरकार, राज्य सरकार, इनके सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट। इसके साथ साथ फर्म का नाम किसी भी वर्तमान में चल रही Partnership फर्म के नाम के साथ मिलता जुलता या कंफ्यूजन पैदा करने वाला, शंका पैदा करने वाला नहीं होना चाहिए। और नाम के साथ साथ यहाँ पर साझेदारी का जो पता है, एड्रेस है, उसका लिखा जाना बिल्कुल जरूरी होता है। और ध्यान रहे कि जो पता लिखा गया है वो बिल्कुल स्पष्ट हो, क्लियर हो, समझ में आने योग्य हो। ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट। और जो सेकंड पॉइंट है उसमें हम लिखते हैं साझेदारों के नाम व पते, names and addresses of partners. साझेदारी संलेख में प्रत्येक साझेदार का नाम, उसका स्थायी पता और उसका पत्राचार हेतु पता वहां पर लिखा रहना चाहिए। थर्ड पॉइंट है nature and scope of business, व्यवसाय की प्रकृति व क्षेत्र। साझेदारी संलेख में, Partnership deed में व्यवसाय की प्रकृति, उसका क्षेत्र वो पहले से ही स्पष्ट शब्दों में लिखा जाता है। इसका जो क्षेत्र है वो स्थानीय हो सकता है या रीजनल हो सकता है, राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय हो सकता है। और जो फोर्थ पॉइंट है date of commencement of business and duration of partnership, व्यवसाय प्रारंभ करने की तिथि तथा साझेदारी की अवधि। तो Partnership deed में व्यवसाय शुरू करने की तिथि और साझेदारी की अवधि यदि कोई है तो लिखी जाती है। साझेदारी का निर्माण एक निश्चित अवधि या किसी घटना के घटित होने या किसी व्यवसाय को पूरा करने के लिए किया जा सकता है। और जो फिफ्थ पॉइंट है, partners capitals and interest thereon, साझेदारों की पूंजियां तथा उन पर ब्याज। तो Partnership deed में ये साफ-साफ लिखा होना चाहिए कि किस पार्टनर ने कितनी कैपिटल लगानी है और कैपिटल के ऊपर इंटरेस्ट दिया जाना है तो उसकी परसेंटेज क्या रहेगी। इसके साथ-साथ ये भी लिख देना चाहिए कि साझेदारों के जो पूंजी खाते हैं, कैपिटल Accounts हैं, क्या वो फ्लक्चुएटिंग होंगे या फिक्स कैपिटल Accounts होंगे। तो सारी बातें साफ-साफ वहां पर लिखी जानी चाहिए। सिक्स्थ पॉइंट है ड्राइंग्स एंड इंटरेस्ट देरॉन, आहरण तथा उन पर ब्याज। तो साझेदारों के द्वारा भविष्य में की जाने वाली आहरण की राशि के बारे में स्पष्ट उल्लेख होना आवश्यक होता है कि कोई भी पार्टनर कितनी राशि कितने समय के लिए कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर वो Partnership से निकाल सकता है। इसके साथ साथ यहाँ पर ड्राइंग्स की विधि के बारे में भी, आहरण की जो विधि है उसके बारे में भी यहाँ पर उल्लेख किया जाना आवश्यक होता है, यानी कि वो नकद के साथ साथ वस्तुओं के रूप में भी आहरण कर सकता है। और जो सेवंथ पॉइंट है पार्टनर्स प्रॉफिट शेयरिंग रेशो, साझेदारों का लाभ विभाजन अनुपात। साझेदार अपने व्यवसाय के प्रॉफिट को किस रेशो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, किस रेशो में उसका विभाजन करेंगे, ये साफ-साफ यहाँ पर Partnership deed में इसका उल्लेख किया जाना आवश्यक होता है। और एट्थ पॉइंट है loan from partners and interest thereon, साझेदारों से ऋण तथा उन पर ब्याज। इस क्लोज में कैपिटल के अतिरिक्त साझेदारों द्वारा लिए गए लोन के संबंध में, उस पर ब्याज के संबंध में यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखा जाता है। और नाइन्थ पॉइंट है पार्टनर्स सैलरीज एंड कमीशन, साझेदारों का वेतन तथा कमीशन। जैसा कि हम जानते हैं कि साझेदारी व्यवसाय सभी साझेदारों के द्वारा या उनमें से किसी एक के द्वारा या उनमें से कुछ के द्वारा सबकी ओर से चलाया जाता है और यहाँ पर ये आवश्यक नहीं रहता है कि सभी साझेदार सक्रिय रूप से साझेदारी में कार्य करेंगे। जो सक्रिय साझेदार होता है उसको अलग से हम सैलरी का प्रावधान कर सकते हैं, अलग से उसको कुछ कमीशन दे सकते हैं। तो ये स्पष्ट रूप से यहाँ पर साझेदारी संलेख में लिख दिया जाना चाहिए कि सक्रिय साझेदार को कितना कमीशन मिलेगा, कितना सैलरी का अमाउंट प्रदान किया जाएगा। और टेंथ पॉइंट हम यहाँ पर देख रहे हैं rights, powers and duties of partners, साझेदारों के अधिकार, शक्तियां एवं कर्तव्य। साझेदारी व्यवसाय के संबंध में, उसके संचालन के संबंध में, साझेदारों को दिए गए अधिकारों के बारे में, शक्तियों के बारे में, उनके द्वारा किए गए कार्यों और कर्तव्यों के बारे में साझेदारी संलेख में स्पष्ट रूप से उल्लेख किया जाना चाहिए। और इलेवेंथ पॉइंट है method of valuation of goodwill, ख्याति के मूल्यांकन की विधि। साझेदारों के बीच में जब कभी प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूशन रेशो में परिवर्तन किया जाता है या नए साझेदार का प्रवेश किया जाता है, admission of a new partner, या कोई साझेदार Partnership छोड़कर जाता है या किसी की डेथ हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में गुडविल की वैल्यूएशन करना जरूरी हो जाता है। तो गुडविल की वैल्यूएशन किस आधार पर की जाएगी, उसकी क्या विधि रहेगी, ये सारी चीजें साझेदारी संलेख में हमने साफ-साफ लिख देनी चाहिए। और नेक्स्ट पॉइंट है method of preparing annual accounts and their audit, अंतिम खाते बनाने की विधि तथा उनका अंकेक्षण। तो अंतिम खाते किस प्रकार से तैयार किए जाएंगे, Partnership deed में इसका उल्लेख किया जाना चाहिए। एक फर्म वैधानिक दृष्टि से खातों का अंकेक्षण करवाने के लिए बाध्य नहीं होती है, फिर भी यदि साझेदार वार्षिक खातों का अंकेक्षण करवाना चाहते हैं तो अंकेक्षक की नियुक्ति की विधि साझेदारी संलेख में लिखनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है एडमिशन ऑफ ए पार्टनर, साझेदार का प्रवेश। एक नए साझेदार के प्रवेश या एडमिशन से संबंधित नियमों का उल्लेख साझेदारी संलेख में, Partnership deed में होना चाहिए। जैसे नए साझेदार के लाभ का निर्धारण, कितना हिस्सा हम उसको लाभ में देना चाहते हैं, और जब साझेदार आएगा Partnership में शामिल होगा तो गुडविल का मूल्यांकन हम कैसे करेंगे, उसकी विधि भी वहां पर लिखी रहनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है retirement and death of a partner, साझेदार का अवकाश ग्रहण करना अथवा मृत्यु। किसी भी साझेदार के द्वारा अवकाश ग्रहण किया जाता है अथवा अनलकीली उसकी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में हम गुडविल के मूल्यांकन के संबंध में किस विधि को अपनाएंगे, किन नियमों की पालना करेंगे, किस प्रकार से उनको देय राशि की गणना की जाएगी, उनके वैधानिक प्रतिनिधि का निर्धारण हम कैसे करेंगे, तो इन सब बातों के बारे में हमने विस्तार से Partnership deed में पहले से ही उल्लेख कर देना चाहिए। और नेक्स्ट पॉइंट है applicability of Garner versus Murray नियम, गार्नर बनाम मर्रे के नियम की पालना। जब कभी किसी कारण से कुछ साझेदारों का दिवालिया निकल जाता है और ऐसी स्थिति में Partnership में किन नियमों के आधार पर हम Accounts को तैयार करेंगे, इसके संबंध में गार्नर वर्सेस मर्रे का रूल बहुत ही पॉपुलर है। तो इस रूल की पालना Partnership में की जाएगी या नहीं की जाएगी, ये स्पष्ट रूप से उल्लेख रहना चाहिए, क्योंकि जब एक या एक से अधिक पार्टनर्स का दिवालिया निकल जाता है तो ऐसी स्थिति में उन पार्टनर्स को हम Partnership में शामिल नहीं रख सकते हैं। तो संपत्तियों का बंटवारा किस प्रकार से वहां पर किया जाएगा, तो इस संबंध में सभी बातें Partnership deed में स्पष्ट रूप से लिखी जानी चाहिए। ठीक इसी प्रकार से नेक्स्ट जो पॉइंट यहाँ पर है settlement of partners accounts on dissolution of the firm, firm के समापन पर साझेदारों के खातों का निपटारा। जब फर्म का डेजोल्यूशन होता है, समापन होता है, तो ऐसी स्थिति में संपत्तियों को बेचने, साझेदारों को देय राशि की गणना करने, उनका भुगतान करने से संबंधित जो नियम है, जो विधि है, वो हमने Partnership deed में लिख देनी चाहिए। और डेजोल्यूशन के समय साझेदारों को जो राशि का भुगतान किया जाना है तो उसका तरीका भी स्पष्ट रूप से वहाँ पर लिखा होना चाहिए। और जो नेक्स्ट पॉइंट है सेटलमेंट ऑफ डिस्प्यूट्स, विवादों का निपटान। विवादों का निपटान या तो आपसी सहमति से किया जा सकता है या किसी अन्य व्यक्ति या पंच की सहायता से किया जा सकता है। तो विवादों के निपटान की विधि के संबंध में साझेदारी संलेख में स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट है life insurance policy and its distribution, जीवन बीमा पॉलिसी तथा इसका विभाजन। जीवन बीमा पॉलिसी संयुक्त हो सकती है, व्यक्तिगत हो सकती है, ज्वाइंट वो हो सकती है या इंडिविजुअल हो सकती है। तो इनके संबंध में Partnership deed में स्पष्ट रूप से लिखा होना चाहिए कि इसकी राशि को साझेदारों के बीच में किस प्रकार से बांटा जाएगा, उसके विभाजन की विधि क्या रहेगी। नेक्स्ट पॉइंट है opening of a bank account, bank में खाता खोलना। साझेदारी के व्यवसाय के संचालन हेतु साझेदारी फर्म के नाम से या किसी एक पार्टनर के नाम से या दो या दो से अधिक पार्टनर्स के नाम से संयुक्त रूप से बैंक में खाता खोला जा सकता है। इस संबंध में भी Partnership deed में बिल्कुल स्पष्ट लिखा जाना चाहिए और उसमें ये उल्लेख होना चाहिए कि जो चेक्स के द्वारा पेमेंट की जाएगी तो चेक्स के ऊपर किन किन साझेदारों के हस्ताक्षर होंगे, सिग्नेचर होंगे, कौन कौन पार्टनर उसके लिए अधिकृत रहेंगे, अथोराइज रहेंगे, ये बातें सारी स्पष्ट रूप से Partnership deed में लिखी जानी चाहिए। Last but not least other clause, अन्य उपवाक्य। अब तक डिस्कस किए गए सभी पॉइंट्स के साथ साथ कुछ और बातें भी हम जो साझेदार समझते हैं कि वो जरूरी हैं, साझेदारी संलेख में वो लिख सकते हैं, उनका उल्लेख कर सकते हैं। और इसके साथ साथ जब कभी भविष्य में भी साझेदारी संलेख में परिवर्तन करने की आवश्यकता होती है तो ऐसा परिवर्तन सभी साझेदार अपनी सहमति से मिल बैठकर वो कर सकते हैं। तो आज हमने Partnership deed के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया है, इस आशा और उम्मीद के साथ कि आपको Partnership deed के संबंध में सभी बातों की जानकारी हो गई है, सभी पॉइंट्स आपको समझ में आ गए हैं। इस संबंध में कोई भी आपकी क्वारी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य करें, आपके कमेंट का जवाब हम अवश्य देंगे। और आप Enjoy commerce चैनल के बारे में अपने मित्र दोस्तों को बताएं, इसकी चर्चा करें और इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि प्रत्येक आने वाले वीडियो के संबंध में नोटिफिकेशन आपको समय से पहले मिल जाए। धन्यवाद। जय हिंद। Have a nice day.